नमस्कार, जय हिंद साथियों। राजस्थान AGRICULTURE SUPERVISOR 2021 में भाग लेने वाले सभी विद्यार्थियों के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है। साथियों, RSMSSB board ने लास्ट ईयर 2018 की CUT OFF डाली है, उस पर हम चर्चा करेंगे। फिर उसके बाद हम देखेंगे साथियों कि 2021 में क्या CUT OFF जा सकती है। देखो, आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर अपने गूगल पर RSMSSB डालना तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तब आप इस साइट पे जाओगे, इसको खोलोगे, तब साथियों ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तब न्यूज़ पर आपको जाना है और न्यूज़ पे जाओगे तब वहाँ पर देखो न्यूज़ नोटिफिकेशन दी हुई है। इस पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो ऐसे आ जाएंगे। यहाँ पर ये डाला हुआ है AGRICULTURE SUPERVISOR 2018 final selected candidate against non juniors. तो यहाँ से ये डाउनलोड करोगे, जैसा कि मैंने डाउनलोड कर रखा है, मैं आपको बता देता हूँ। और ये डाउनलोड कर रखा है, इसके अकॉर्डिंग देखो इन्होंने बता रखा है कि 2018 की वैकेंसी थी, उसमें देखो जनरल की CUT OFF क्या गई थी, जनरल ओबीसी की तो 237.76 ये CUT OFF गई थी। अब देखो आप इसे क्या है मोटा मोटा अंदाज़ा लगा सकते हैं साथियों कि इस साल 2021 में कितनी CUT OFF जाने वाली है। तो देखो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो कोई भी साथी ओबीसी व जनरल में आता है या ईडब्ल्यूएस में थोड़ा सा 5-10 नंबर का फ़र्क रहता है, जो भी ओबीसी व जनरल में आता है उनको लगभग 250 नंबर तो चाहिए ही चाहिए। 300 में से 250 नंबर उसके आने ही चाहिए, तभी 100% उसके नौकरी लगने के चांस है और उसको AGRICULTURE SUPERVISOR बनने के चांस है। देखो एक बात सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट डिपेंड करती है पेपर के ऊपर। अगर पेपर सरल आ जाता है तो CUT OFF ज़्यादा जाती है और अगर पेपर कठिन आ जाता है तो CUT OFF खुद ब खुद कम चली जाती है, क्योंकि माइनस मार्क जब होते हैं इस वजह से माइनस हो जाते हैं। तो देखो ये सब कुछ बात तो पेपर होने के बाद ही बताई जा सकती है, परंतु एक मोटा मोटा अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको 250 प्लस नंबर तो चाहिए ही चाहिए। अगर पेपर सीधा आ जाएगा तो कम चल जाएंगे और अगर सीधा आ जाएगा तो ज़्यादा चल जाएंगे और कठिन आ गया तो कम चल जाएंगे, वो उसके ऊपर डिपेंड करते हैं। पर आप यहाँ से देख सकते हैं। अभी के लिए यही जानकारी थी। इसी के साथ साथियों अलविदा लेना चाहूँगा और किसी भी प्रकार की AGRICULTURE SUPERVISOR या AGRICULTURE सेक्टर में अपडेट प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अपने दोस्तों तक इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।